Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस, आज की वीडियो में मैं आपके साथ सिक्स गजरा हेयर स्टाइल की वीडियो शेयर कर रही हूँ। ये सारे ही हेयर स्टाइल करने काफ़ी ज़्यादा Easy And Stylish है। तो आज की वीडियो में मैं आपको ये सारे हेयर स्टाइल करके दिखाऊंगी। होप आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगे, ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हो। तो चलिए Friends, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो गाइस, सबसे पहले आप देख सकते हैं कि मैं इस गजरे का यूज़ कर रही हूँ। ये कोई फ्लावर, रियल फ्लावर वाला गजरा नहीं है, ये एक रबड़ बैंड है जिसे ना एक गजरे की लुक दी गई है। बिल्कुल सिंपल सा रबड़ बैंड है, जैसे हम रबड़ बैंड वेयर करते हैं। तो इसे आप लोकल मार्केट मार्केट में ना ट्वेंटी या थर्टी रुपीज़ में बाई कर सकते हैं। इसमें एक रेड फ्लावर वाला गजरा भी आता है। इसके साथ गाइज़ आप, आपको ना मैं सिक्स सिंपल से हेयर स्टाइल बनाकर दिखाऊंगी जिसे आप घर घर पर भी करके रख सकते हैं। अगर आपको कहीं पर जाना है, कोई भी आपने इंडियन ड्रेस वेयर की है या फिर वेस्टर्न ड्रेस भी वेयर की है, उसके साथ भी इसे कर सकते हैं। तो देखिए, सबसे पहले मैं सिंपल लो पॉनीटेल कर रही हूँ। मैंने हाई पॉनीटेल नहीं की, लो पॉनीटेल मैंने की है। तो एक छोटा सा रबड़ बैंड मैं यूज़ कर रही हूँ। बिल्कुल सिंपल मैंने पॉनीटेल की है। तो अब जो ये गजरे वाला रबड़ बैंड है, इसे मैं as a rubber band use कर लूँगी। फ्रंट से आप इस तरह से फ्लिक्स निकाल सकते हैं। देखिए, ये एक रबड़ बैंड ही बना हुआ है, बट इसकी लुक ऐसे ही आएगी कि जैसे आपने गजरा वेयर किया हुआ है। फ्रंट से इस तरह से मैंने फ्लिक्स निकाल ली है। तो देखिए, ये लो पॉनीटेल विद गजरा कितनी ज़्यादा अच्छी लग रही है। बिल्कुल सिंपल सी लुक है। घर पर आप इस तरह से पॉनीटेल करके रख सकते हैं। लो पॉनीटेल अगर आपको कहीं पर जाना है तब आप इस हेयर स्टाइल को कैरी कर सकते हैं। तो सेकंड में ना आपको इसी तरह से लो बन बनाना है। सिंपल आपको जूड़ा कर लेना है। जैसे कि गर्मी है तो गर्मी में खुले बाल हमारे हमारी गर्दन पे बड़े चुभते हैं, तो हम जूड़ा करके रख सकते हैं। आप चाहे ना, जो मैंने ये कलरफुल रबड़ बैंड का यूज़ किया, आप चाहे तो पिंक ब्लैक कलर के सिंपल रबड़ बैंड का यूज़ कर सकते हैं या फिर ब्लैक रबड़ का भी यूज़ कर सकते हैं। इससे क्या होगा कि आपकी जो रबड़ है वो नज़र नहीं आएगी। तो देखिए, मैंने बिल्कुल लो बन बनाया है और ऊपर से मैंने इस तरह से गजरा, ये गजरे वाला रबड़ बैंड वेयर कर लिया है। तो देखिए गाइज, ये second hair style low bun with gajra कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है। आपको कौन सा हेयर स्टाइल ज़्यादा अच्छा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना।
तो अब मैं आपको थर्ड हेयर स्टाइल करके दिखाऊंगी। ये भी काफ़ी ज़्यादा सिंपल है। सबसे पहले तो आपको अच्छी तरह से कॉम्बिंग करनी है। आपके बालों में बिल्कुल भी टैंगल्स नहीं होने चाहिए, आपके बाल बिल्कुल आ, मतलब बिल्कुल टैंगल फ्री होने चाहिए, तभी आपका कोई भी हेयर स्टाइल वो बिल्कुल नीट एंड क्लीन होगा। तो फ्रेंड्स, थर्ड हेयर स्टाइल के लिए मैं हाई पॉनीटेल कर रही हूँ, सिंपल हाई पॉनीटेल कर रही हूँ। आप चाहे तो इससे भी ज़्यादा हाई पॉनीटेल कर सकते हैं, जितनी आपको अच्छी लगे। मुझे इतनी हाई पॉनीटेल अच्छी लगती है। और आगे से बालों को मैं इस तरह से बाउंस दे रही हूँ ताकि मेरे बाल ज़्यादा चिपके चिपके ना लगें। और फ्रंट से मैंने फ्लिक्स निकाली हैं और इस हाई पॉनीटेल पे मैंने ये गजरे वाला रबड़ बैंड डाल रही हूँ। बहुत ही ज़्यादा सिंपल स्टाइलिश आपकी पॉनीटेल लगेगी। ये वाला हेयर स्टाइल भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा सिंपल स्टाइलिश लगता है। आप इसे साड़ी के साथ या किसी भी इंडियन ड्रेस के साथ इस तरह से हेयर स्टाइल कर सकते हैं। आपकी लुक बहुत ही ज़्यादा अच्छी आएगी, बिल्कुल स्टाइलिश लुक लगेगी। तो देखिए ये वाला हेयर स्टाइल भी कितना ज़्यादा सुंदर लग रहा है। तो गाइज़ अब मैं आपको फोर्थ हेयर स्टाइल बनाकर दिखाऊंगी। फोर्थ हेयर स्टाइल के लिए भी आपको हाई पॉनीटेल करके रखनी है और आपको बालों को इस तरह से फोल्ड करना है। आप चाहे तो जूड़ा भी कर सकते हैं, बट मैं यहाँ पर बालों को इस तरह से फोल्ड करके कवर कर रही हूँ और एक टिक टैक पिन की हेल्प से इसे अच्छी तरह से सिक्योर कर रही हूँ। ये भी हेयर स्टाइल किया हुआ काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। आप चाहे तो इससे भी ज़्यादा हाई पॉनीटेल कर सकते हैं, हाई पॉनीटेल करके बन बना सकते हैं। और इसके ऊपर मैं ये गजरा वेयर कर रही हूँ। ये रबड़ बैंड इतना ज़्यादा अच्छा रबड़ बैंड है, आपके बाल बिल्कुल भी इसमें नहीं, मतलब इसे निकालते वक्त आपके बाल बिल्कुल भी नहीं निकलेंगे। जैसे कि आपने देखा है कि बिल्कुल आराम से इसे निकाल पा रही हूँ। तो देखिए ये वाला हेयर स्टाइल भी कितना ज़्यादा सुंदर हुआ है। साड़ी के साथ आप इस तरह से हाई बन बनाकर ये वाला गजरा वेयर करेंगे तो बहुत ही अच्छी स्टाइलिश लुक आएगी। तो अब मैं आपको नेक्स्ट हेयर हेयर स्टाइल करके दिखाऊंगी। ये भी करना काफ़ी ज़्यादा इजी है। जितने भी मैंने हेयर स्टाइल बताए हैं आप सबने देखा है कि ये हेयर स्टाइल कितने ज़्यादा स्टाइलिश है और कितने ज़्यादा सिंपल हैं और इससे लुक कितनी ज़्यादा अच्छी आती है। तो इस हेयर स्टाइल के लिए आप देख सकते हैं सबसे पहले मैंने सेंटर पार्टीशन किया है। सेंटर पार्टीशन करके आपको बिल्कुल स्लीक सी एक पॉनीटेल कर लेनी है। अच्छी तरह से कॉम्बिंग करके आपको सेंटर पार्टीशन करना है और बिल्कुल लो पॉनीटेल मैंने यहाँ पर की है और ये वाले रबड़ बैंड का यूज़ किया है। आप देख सकते हैं ये भी हेयर स्टाइल कितना ज़्यादा सुंदर लगता है, बिल्कुल सिंपल हेयर स्टाइल है और इस तरह से आप इस रबड़ बैंड का यूज़ कर सकते हैं।
इन सारे हेयर स्टाइल में से आपको कौन सा हेयर स्टाइल सबसे ज़्यादा अच्छा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। तो देखिए गाइज़, ये वाला हेयर स्टाइल भी कितना ज़्यादा सिंपल एंड स्टाइलिश है। तो नेक्स्ट हेयर स्टाइल के लिए भी आपको इसी तरह से सेंटर पार्टीशन करके रखनी है और बिल्कुल लो बन बनाना है। लो बन किया हुआ भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। यहाँ पर मैंने जूड़ा बनाया है, मैंने बालों को फोल्ड नहीं किया है, यहाँ पर मैंने जूड़ा किया है। और जूड़ा करके आपको ये गजरा वियर कर लेना है, ये वाला रबड़ बैंड आपको डाल लेना है। आप देख सकते हैं इस रबड़ बैंड को डालना कितना ज़्यादा ईजी है, बिल्कुल भी इसमें आपके बाल नहीं फंसते हैं, बिल्कुल इसे निकालना भी काफ़ी ज़्यादा ईजी है। ट्वेंटी थर्टी रुपीज़ में आप इसे लोकल मार्केट रुपी मार्केट से इसे बाई कर सकते हैं। तो देखिए ये सारे हेयर स्टाइल कितने ज़्यादा सुंदर लग रहे हैं, कितने ज़्यादा स्टाइलिश लग रहे हैं और सारे ही हेयर स्टाइल करना कितना ज़्यादा ईजी है। होप गाइस आपको मेरी सिक्स ये वाली हेयर स्टाइल जो मैंने गजरे के साथ किए हैं, six hair style with gajra, ये वाली मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। आपको ये वाली ये वाली वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। और इनमें से कौन सा हेयर स्टाइल आपका फेवरेट है, आपको कौन सा हेयर स्टाइल ज़्यादा अच्छा लगा मुझे ये भी बताना। और आप कौन कौन सी वीडियो देखना चाहते हैं, जो भी आप कुछ भी अगर कहना चाहते हैं मुझे आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, मैं आप सबके कमेंट का रिप्लाई करूँगी। तो चलिए गाइज़ अब मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगी। होप आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, हो सके तो वीडियो को शेयर भी कर देना। तो चलिए फ्रेंड्स, अब मैं आपको मिलूंगी अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए thank you, bye.